Redmi Note 10 Pro Max, Max से तो इतना confirm हो चुका है कि इस phone के अंदर Max performance मिलने वाला है और better camera मिलेगा तो काफी interesting सा smartphone होने वाला है Redmi Note 10 Pro का एक use successor हो करके ये Redmi Note 10 Pro Max में आने वाला है Redmi Note 10 Pro भी आएगा और Max भी आएगा Redmi Note 10 का कोई confirmation नहीं है कि आएगा कि नहीं आएगा पर इतना confirm है कि Redmi Note 10 series में दो smartphone मिलेंगे Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max इन दोनों devices में major update हम लोग को performance में मिलने वाला है इस phone के अंदर Snapdragon 860 5G chipset देखने को मिलेगा Snapdragon के तरब से latest chipset इस phone के अंदर मिलने वाला है और Redmi Note 10 Pro के अंदर हम लोग Snapdragon 760 8G chipset मिलेगा तो यहाँ पर confirm हो चुका है तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग full detail में बात करने वाले है Redmi Note 10 Pro Max के बारे में कि Max के अंदर हम लोगो क्या specs देखने को मिलेगा Redmi Note 10 Pro Max का क्या pricing set होने वाला है इंडिया के अंदर तो without wasting any more time let's jump into the video स्टार्ट करते है इस phone के specs से performance के बारे में बात करते है Snapdragon 860 5G chipset इस phone के अंदर देखने को मिलेगा और chipset almost confirm हो चुका है यह chipset इस phone के अंदर मिलने वाला है और यह chipset जो कि Snapdragon के तरब से latest chipset है जो कि यार रियली में बहुत ज़्यादा powerful chipset है 2.86 GHz पे clock है clock speed तो यार हम लोगों रियली में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है और यह chipset जो कि Dual 5G Connectivity को सपोर्ट करने वाला है LPDDR4X RAM, UFS 3.0 Storage और यह phone जो कि Android 11 के साथ आने वाला है और NFC का सपोर्ट इस phone के अंदर देखने को मिलेगा डिस्पले के बारे में बात करते हैं 6.7 इंच का display इस phone के अंदर देखने को मिलेगा Full HD Plus का display मिलने वाला है जहांपे 1080p का resolution देखने को मिलेगा और 120 Hz का refresh rate वी इस phone के डिस्पले में मिलने वाला है Super AMOLED का panel वी इस phone के अंदर देखने को मिलेगा और डिस्प्लेइस फोन के अंदर हम लोगो full view display देखने को मिलेगा जहां पर second gen का एक pop-up selfie camera मिलने वाला है और in display fingerprint scanner इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा camera के बारे में बात करते है Panta rear camera setup इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा जहां पर primary camera मिलने वाला है 108 megapixel का latest primary camera इस फोन के अंदर मिलने वाला है followed by 20 megapixel ultra wide angle lens followed by 16 megapixel telephoto lens followed by 5 megapixel depth sensor followed by 2 megapixel micro sensor बात करते हैं front facing camera के बारे में front वे देखने को मिलेगा 44 megapixel का AI pop-up selfie camera no doubt इस फोन के अंदर rare और front में भी बहुत अच्छा camera इस फोन के अंदर देखने को मिल रहा है बैटरी ओ चारजिंग के भारे में बात करते हैं 5500 mAh का बैटरी इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा बैटरी ओलमोस्ट कंफरम हो जुका है और बैटरी वेकप के लिए no doubt क्योंकि यार इस फोन के अंदर बैटरी वेकप बहुत अच्छा मिलने वाला है चार्जिंग के लिए 65W का फास्ट चार्जर इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा फास्ट चार्जर भी इन दी बॉक्स आने वाला है और टाइप सी पोर्ट और 3.5 mm का ओडियो जैक भी इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा प्राइजिंग के बाले में बात करते है राइडमी और टैन प्रो का एक्से इक्सेट प्राइजिंग है 25,000 रुपीज के रेज में प्रेक्सिब लेबल के स्पेक्स फोन के अंदर देखने को मिल रहा है और एड्मी नोट 10 प्रो मैक्स के अंदर जो कि यह स्नाप ड्रैगन के तरब से लेटेस्ट चिपसेट देखने को मिल रहा है जो कि एक गेमिंग बेश्च सेंट्रिक चिपसेट है तो अगर आप लोगों क लाइक नहीं किये तो क्या करें लाइक कर दीजिए सेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड लोग साथ और कमेंट करके जरू बताइए बेस्ट पार्ट ओप इस वीडियो तो मैं मिलता हूं मेरे नेक्स्ट वीडियो में